वेलकम तू दियाश्यमाज शो कोरोना वारस अभी कोई ऐसे संकेत नहीं दिखा रहा कि वो जल्दी थमने में आएगा ऐसे में भारत और पूरी दुनिया में हम सब चिंतित हैं बहुत से important और unavoidable questions को लेकर जैसे कि बहुत से लोगों के मन में सवाल होगा कि उन्हें और उनके परिवार को संक्रमित होने पर क्या करना है कहां जाना है तो इस वीडियो में मैं आपके इन ही questions का हल करूंगे आपको बता दूँ कि अभी भी हमारे पास कोरोना वायरस को टेस्ट करने की कोई readily available test kit उपलब नहीं है इसके संक्रमित को जांचने के लिए कुछ टेस्ट हैं जो लाब में किये जाते हैं तो आज आपको उन सभी टेस्ट के बारे में पता लग जाएगा और इंडिया की लाब संबंदित जो भी जानकारी आपको होनी चाहिए वो भी मैं आपको बताऊंगी ताकि जैसे अभी दिल्ली के सवदर जंग हॉस्पिटल में जो हाथसा हुआ वो ना हो एक कोरोना वाइरस के सस्पेक्ट ने कोरोना वाइरस से डर कर जानकारी के अभाव में हॉस्पिटल के सेवन्थ फ्लोर से जम करकर सोसाइट कर लिया ऐसे जानकारी के अभाव में आप न रहें और आप इस वाइरस के नाम से डरे नहीं बस सचेत रहें पर उससे पहले, प्लीज आप मेरे चानल को Trusted and Verified Information के लिए जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि आपको कोरोना वायरस का टेस्ट करवाना कब है। गाइस आपको टेस्ट के लिए तभी जाना है अगर पहला, आपको कोरोना वायरस के सिम्टम्स महसूस हो रहे हो। दूसरा, हाल ही में आपने दुनिया के उन हिस्सों के यात्र की हो, जहां इस वायरस का संक्रमन अधिक है। तीसरा, अगर आप किसी ऐसे व्यक्तिय के कॉन्टाक्ट में आये हैं जिसने उस संक्रमित देशों में ट्रावल किया हो। या चौथा, अगर आपको लगता है कि आप पिछले 14 दिनों में किसी ऐसे व्यक्तिये कॉंटाक्ट में आये हैं, जो पॉस्टिव टेस्ट हुआ हो, अब बताती हों कि कोरोना वाइरस का टेस्ट कहा होता है, कोरोना वाइरस का टेस्ट सिर्फ स्पेशलाइस्ट लाप्स में क किया जा सकता है, जो ऐसा करने के लिए प्रमानित है, यानि कि सर्टिफाइड है, अभी के लिए सिर्फ सरकारी लाप्स को ही कोरोना के टेस्ट करने की अनुमती है, लेकिन कोरोना की जंग से जल्दी निपटना है, तो टेस्टिंग के फैसिलीटी को बढ़ाना जरूरी है, इसको देखते हुए अब सरकार कोशिश में है कि प्राइवेट लाब्स में भी ये सुविधा मिल सके अब बात करते हैं कि कोरणा वाइरस का टेस्ट कैसे होता है डॉक्टर्स की तरह बात नहीं करोंगे, सिंपल भाशा में बताऊंगे टेस्ट के बारे में सबसे पहले आप ये जान ले कि इसके टेस्ट की दो स्टेज़ होती है प्रेलिम्स यानि की प्राइमरी स्टेज और फाइनल्स यानि की सेकेंडरी स्टेज Primary test में एक health professional मरीज के नाक या गले या फिर दोनों से लार या बलगम के samples collect करता है इन samples को निकालने के लिए उनके पास kit मौजूद होती है क्योंकि ये respiratory disease है तो infection सबसे पहले नाक और गले को attack करता है तो इन samples से nucleic acid निकाला जाता है और आगे testing के लिए भीजा जाता है अगर इस primary test में उस रोगी की पुष्टी हो जाती है तो उसके samples की दुबारा secondary testing की जाती है secondary testing, final testing होती है जो NIV की lab यानि की secondary lab जो पूना में है उसमें की जाती है अगर उसका नतीजा भी पहुस्तिव आता है तो मतलब मरीज कोरना वाइरस से संक्रमित है इसी information से health ministry किसी व्यक्ती के संक्रमित होने की गोशना करती है और तब ही एकेस WHO के list में add होते हैं इसके बाद उस व्यक्ती को hospital में isolation में रखा जाता है और तब तक इलाज किया जाता है जब तक वो ठीक ना हो जाए अब दिखते हैं कि इन testings में समय कितना लगता है प्राइमरी टेस्टिंग में लगबग 2-4 घंटे लगते हैं आगे लैब में जहां इनकी secondary testing होती है वहां 3-4 घंटे लगते हैं लेकिन इस प्रक्रिया में ज़्यादा समय तब लगता है अगर जिस लैब में मरीज की testing की जा रही हो वहां secondary testing की सुविधा ना हो क्योंकि ऐसे में samples को NIV या secondary testing की सुविधा वाली किसी दूसरी लैब में भिजा जाता है क्योंकि transport में time तो लगता ही है अब बात करते हैं कि इस coronavirus की testing में कितना खर्चा आता है खर्च की बात करें तो coronavirus patients के लिए ये testing बिल्कुल free है अगर आपको इसकी जरूरत महसूस होती है तो आप बिल्कुल अराम से जाकर अपना test करवा सकते हैं सरकार इसका एक भी पैसा नहीं ले रही है अब देखते हैं कि क्या BIMA यानि की medical insurance companies इस बिमारी को कवर करती हैं Insurance Regulatory and Development Authority of India नहीं चार मार्च को सभी BIMA companies को claim में coronavirus के इलाज के दोरान hospital में admit होने और medical expenses को cover करने का निर्देश दिया है ऐसे में आप जरूर थोड़ा सुरक्षित महसूस करेंगे अब देखते हैं कि इंडिया में कितनी labs में test हो रहे हैं इस समय कोरोना का test 72 सरकारी labs में किया जा रहा है जो Indian Council of Medical Research ICMR द्वारा संचालित है इन 72 lab के list आपको ICMR की website पर देखने को मिल जाएगी इन labs में अभी तक करीब 12,000 samples test किये जा चुके हैं लेकिन जैसा कि मैंने बताया Health Ministry के अधिकारियों के मताबिक करीब 60 और recognized private labs में जल्दी टेस्टिंग की सुविधा मिल सकेगी टेस्टिंग के स्केल को बढ़ाने के लिए ICMR ने 20,000,000 और टेस्टिंग किट्स का order दिया है अगर आपको टेस्ट करवाने की जरूरत पड़ती है तो स्टेट गवर्मेंट द्वारा जारी helpline numbers या फिर central helpline numbers of ministry of health पर आप call कर सकते हैं वो आपको नस्दीकी सुविधा के बारे में बता देंगे 1075, coronavirus के लिए health ministry का toll free helpline number उमीद करती हों कि आपको मेरे त्वारा दीगए information helpful रही होगी अगर हां तो प्लीज मेरे चानल को subscribe किये बिना मत जाना और हां अगर आप मेरे साथ Instagram पर connect होना चाहते हैं तो why not आप मुझे Instagram handle दे आश्यमा शो पर भी follow कर सकते हैं डारेक्ट one to one कोई question हैं तो आप पूछ सकते हैं See you there अपना और अपनों का ध्यान रखें मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में